Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम मार्केट वाली रेवड़ी घर पर बनाएंगे। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होगी और मार्केट से कई गुना ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो देखिए बहुत ही आसानी से टूट रही है। तो चलिए इस रेवड़ी को बनाना ट्राई करते हैं। तो मैंने लिया है सफ़ेद तिल, लगभग 200 ग्राम लिया है। यह तिल आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। तो कोई भी मोटी तली का पैन लेंगे और बिना घी बिना तेल के सबसे पहले हम तिल को भुनेंगे। तिल को मीडियम टू लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक भुनना है। तिल अच्छे से भुन जाए, कलर चेंज नहीं होना चाहिए, इस बात का खास ध्यान रखें, क्योंकि रेवड़ी के तिल का कलर सफ़ेद ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं और मुझे लग रहा है कि तिल भून गया है। तो मैं तिल को ठंडा होने देती हूँ, किसी और बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और लेंगे दूसरा पैन। इस पैन में लगभग आधा कटोरी चीनी डालेंगे और एक कटोरी भर करके गुड़, यानी जितना मैंने गुड़ लिया है उसका हाफ मुझे चीनी लेना है। आधा कटोरी पानी इसमें ऐड करेंगे और गुड़ और चीनी को मीडियम टू हाई फ्लेम पर मेल्ट होने देंगे। तो गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। मैं इसमें एक से डेढ़ चम्मच देसी घी ऐड करूँगी। सर्दियों में गुड़ और तिल दोनों खाना सेहत के लिए अच्छा होता है। तो हम सर्दियों के लिए गुड़ तिल की गजक बना सकते हैं, या लड्डू बना सकते हैं, रेवड़ी बना सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो आप बना सकते हैं। तो मैंने तिल और गुड़ की लड्डू की रेसिपी आपके साथ शेयर की हुई है, मैं उसका लिंक description में दे दूँगी, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं। तो घी को मेल्ट होने के साथ साथ गुड़ को अभी और भी गाढ़ा होने देंगे। तो देखिए गुड़ काफ़ी गाढ़ा हो गया है और लो फ्लेम पर मैंने गुड़ को इस तरह से गाढ़ा किया है। तो इसे कटोरी में थोड़ा सा पानी लेकर के चेक कर लेते हैं। गुड़ की ड्रॉप जो मैंने पानी में डाली है उसे ठंडा होने के बाद इस तरह से टूटना चाहिए। तो देखिए बहुत ही अच्छे से टूट रहा है, यानी गुड़ परफेक्ट हो गया है रेवड़ी बनाने के लिए। तो मैं अभी चूल्हे का फ्लेम बंद कर दूंगी और ग्रीस किया हुआ मैंने थाली लिया है, मैं इसमें गुड़ को डाल दूंगी। गुड़ को ठंडा होने के लिए एक से डेढ़ मिनट तक आप रुक भी सकते हैं, या तो इसे स्पैचुला की मदद से चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट ठंडा कर लें। बहुत ही ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है। तो इस तरह से मैं इसको इकट्ठा करते हुए थोड़ा सा ठंडा कर लेती हूँ। तो इस तरह से देखिए गुड़ इकट्ठा हो रहा है। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो एक चम्मच घी इसमें और भी लगा सकते हैं, जिससे कि गुड़ आसानी से निकल सके। तो मैं ले रही हूँ दूसरी थाली और उस पर गुड़ रख करके इस तरह से हाथों से खींचते हुए मैं गुड़ को ठंडा करूँगी, क्योंकि अभी काफ़ी गुड़ गर्म है। तो इस तरह से खींचते हुए तार बनाएंगे। ध्यान रखें हाथों को बचा बचा करके करें।
तो इस तरह से गुड़ का तार बनाते हुए गुड़ का कलर अच्छे से चेंज हो जाएगा। तो हाथों में घी लगाते रहें, नहीं तो हाथ में गुड़ चिपकने भी लगेगा। तो जब तक गुड़ रेडी हो रहा है तब तक प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो रेसिपी पिटारा चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के घंटी को क्लिक कर आल बटन को प्रेस करें, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो शेयर करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं और देखिए गुड़ का कलर भी अच्छे से चेंज हो गया है और गुड़ लगभग ठंडा भी हो गया है, तो काफ़ी मेहनत लग रहा है अभी खींचने में। तो अब हम थोड़ा सा इस तरह से पतला रेशा देते हुए पतली लाइन की जैसी इस तरह से बनाएंगे और इसको इसी तरह से लंबा करेंगे। थोड़ा सा जल्दबाजी में करें, नहीं तो गुड़ काफ़ी ठंडा हो जाएगा तो इस तरह से बन भी नहीं पाएगा। इस तरह से गुड़ और चीनी से मिक्स हुआ जब रेवड़ी बनेगी ना तो बहुत ही सॉफ्ट बनेगी और आप सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो इस रेवड़ी को आप अपने घर में ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इस तरह से देखिए मैंने गुड़ का बना लिया है और अब इसे हम 10 मिनट तक ठंडा होने देंगे। काफ़ी अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो तोड़ने में आसानी रहेगी। तो लगभग 10 मिनट हो गए हैं और काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो कोई भी थाली लेंगे, धारी वाली जिसमें इस तरह से किनारा बना हुआ हो, ऐसी थाली लेंगे और एक एक इस तरह से गुड़ को रखेंगे और चाकू की मदद से इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। तो रेवड़ी हमें जितनी बड़ी बनानी है उसी तरह से हम टुकड़ों में इसको कट करेंगे। अगर आप चाहें तो इसी तरह से केवल चीनी से या केवल गुड़ से भी इस रेवड़ी को बना सकते हैं। तो रेवड़ी बनाने के लिए गुड़ को मैंने तोड़ करके इकट्ठा कर लिया है। देखिए बहुत ही अच्छे से टूट गए हैं गुड़। अब तिल वाला पैन लेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर तिल को हल्का सा गर्म करेंगे ताकि जब भी मैं इसमें गुड़ डालूं तो गुड़ में तिल अच्छे से चिपक सके। तो मुझे लग रहा है कि हल्का सा गर्म हो गया है तिल। अब मैं इसमें कटिंग किया हुआ गुड़ डालूंगी और हल्का सा गर्म करना है मुझे, बस थोड़ा सा नरम हो जाए गुड़, उससे ज़्यादा नहीं करना है। तिल को अच्छे से इस तरह से गुड़ के साथ मिक्स करेंगे तो जितना भी तिल चिपकना रहेगा गुड़ में अच्छे से चिपक जाएगा। तो इस तरह से चलाते रहेंगे, लो फ्लेम पर रखे रहेंगे। मुझे लग रहा है कि गुड़ काफ़ी सॉफ्ट हो गया है, अगर इससे ज़्यादा चूल्हे पर रखेंगे तो मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। तो तिल भी अच्छे से चिपक चुका है। अब मैं पैन को चूल्हे से नीचे उतार लेती हूँ और तिल को मिक्स करने के लिए हल्का सा गुड़ को दबाते हुए इस तरह से मिक्स करेंगे।
इसके बाद किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे गुड़ और तिल को एक साथ। अगर आप चाहें तो इस तरह से एक एक पोर्शन को उठा करके हाथों से दबाकर इस तरह से रेवड़ी बना सकते हैं। तो इस तरह से भी मैं दो से तीन बना रही हूँ। देखिए बहुत ही अच्छी रेवड़ी बन रही है। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद यह रेवड़ी बहुत ही आसानी से टूट जाती है और बहुत ही खाने में स्वादिष्ट होती है। तो चाहे तो आप इस तरह से एक एक बना सकते हैं, नहीं तो मैं दूसरा तरीका भी आपको बता रही हूँ। आपके पास कोई भी कटोरी हो या कोई गिलास हो इस तरह से तो ले सकते हैं। और एक एक गुड़ को इस तरह से इकट्ठा करके हल्का सा प्रेस करते हुए आप रेवड़ी बना सकते हैं। बहुत ही अच्छे से और बहुत ही जल्दी इस तरीके से बन जाती है। तो एक रेवड़ी मैं आपको उठा कर दिखा रही हूँ। देखिए बहुत ही अच्छी रेवड़ी बनी है। तो रेवड़ी बनाने का यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।